पड़ेगा?
बाजरे में जूंजड़ी पड़ रही थी, अब बाजरे हरिया जाएंगे।
जी जी,
हाँ जी, बहुत बड़ बहुत बढ़िया फायदा होगा जमींदार के ज, जमींदार के लिए बहुत फायदा होगा,
फायदा होगा कहीं ना कहीं एक। आदाब, स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी का। जिस तरीके से पिछले काफ़ी अरसे से मेवात की जनता गर्मी के आलम से जूझ रही थी, कहीं ना कहीं अब कुदरत इन पर मेहरबान हो चुका है। और अब जो आप देख रहे हैं ये न्यू हेडक्वार्टर का नज़ारा है और कहीं ना कहीं कुदरत की मेहरबानी एक बार फिर से मेवात की जनता पर आ पड़ी है। जिस तरीके से आप देख रहे हैं भारी तादाद में बरसात हो रही है, कहीं ना कहीं किसानों के चेहरे खिल उठेंगे क्योंकि जो फसल बर्बाद होने की कगार पर थी, कहीं ना कहीं अब उस पर मरहम लगाने का ये बरसात काम करेगी। जिस तरीके से फसल सूख रही थी और पूरे तरीके से बर्बाद होने की कगार पर थी, कहीं ना कहीं अब इस बरसात से कुछ ना कुछ इस पर अंकुश लगेगा। हमारे साथ कुछ किसान लोग मौजूद हैं, यहाँ की जो मेवात की आवाम है, मेवात की जनता है, जो पूरे तरीके से सिंचाई का काम करती है और पूरे तरीके से जमींदारी का काम करती है, इनसे भी बात करेंगे। सर, किस तरीके से देख रहे हैं इसको, जो बरसात हो रही है कितना मुफीद साबित होगी फसल के लिए?
बढ़िया होगा, बहुत बढ़िया होगा फसल के लिए।
तो फसल जिस तरीके से खराब हो रही थी बरसात ना होने की वजह से, गर्मी की तपिश से लोग जूझ रहे थे, कहीं ना कहीं अब इसका कितना प्रभाव पड़ेगा?
अरे जो बाजरे में जूंजड़ी पड़ रही थी, अब बाजरे हरिया जाएंगे।
जी जी,
हाँ जी, बहुत बड़ बहुत बढ़िया फायदा होगा जमींदार के ज, जमींदार के लिए बहुत फायदा होगा।
फायदा होगा कहीं ना कहीं एक। देखिए हमारे साथ एक नौजवान है, इनसे भी बात करेंगे। भाईजान, इस बरसात को लेकर के क्या कहना चाहेंगे? जिस तरीके से गर्मी बहुत दिनों से पड़ रही थी और अब पूरे तरीके से बरसात हो रही है, कहीं ना कहीं कुदरत का एक और पैगाम जनता पर आ पड़ा है, इसको लेकर क्या
बहुत
ये जी बहुत बढ़िया हो रहा है जी बारिश का।
कहेंगे?
बहुत गर्मी ज़्यादा पड़ रही जी, फसलें भी बहुत ख़राब हो रही थी जी।
जी
बारिश हुई है जी, बहुत अच्छी हुई है जी, इसलिए बढ़िया है जी।
अच्छा है।
हाँ जी, अच्छा है जी, बढ़िया हो जी।
अच्छा, बहुत अच्छा,
तो जितनी अब अब जितनी मात्रा में बरसात हो रही है, इससे फसल को कितना फायदा होगा?
जी बहुत फ़ायदा होगा
बहुत नब्बे परसेंट फायदा होगा।
नब्बे परसेंट फायदा होगा। तो नु कितने दिनों से बरसात नहीं हो, अब से पहले कितने दिन हो गए बरसात हुए?
जी।
बरसात पाँच छः महीने हो गए, पाँच छः महीने हो गए बरसात हुए।
बहुत बहुत दिन हो गए जी बरसात।
पाँच छः महीना बरसात को हो गए। तो कहीं ना कहीं जो जो फसल जब बोई गई थी, इसी उम्मीद पे बोई गई थी कि कहीं ना कहीं बरसात होगी, उससे इसका पूरे तरीके से उपजाऊ हो जाएगी।
बरसात जमींदार बोता है बरसात के लिए है। अरे कोई नहर पहर में तो कोई कदी मदी पानी आता है, कोई डे, डेली थोड़ी आता है।
जी
और फिर सब्जी के नहर का पानी थोड़ी डलता है, बरसात का तो सब्जी के डलता है।
जी, क्या कहना चाहेंगे इसके? देखिए साहब, इन लोगों का कहना है कि कहीं ना कहीं जो बरसात हो रही है, जो फसल बर्बाद होने की कगार पर थी, कहीं ना कहीं अब उस पर पूरे तरीके से मरहम लगाने के बरसात काम करेगी। उम्मीद के मुताबिक बहुत कम बरसात हुई क्योंकि यहाँ के लोग ज़्यादातर बरसात पर निर्भर होते हैं और जो ये ये फसल उगाई जाती है कहीं ना कहीं बरसात पर पूरी तरीके से डिपेंड होती है। किसान पूरे तरीके से इसी उम्मीद के साथ, इसी आस के साथ इस फसल को उगाते हैं कि कहीं ना कहीं कुदरत मेहरबान होगा और कहीं ना कहीं बरसात के ऊपर ही यहाँ की फसल उगाई जाती है, जो पूरे तरीके से बर्बाद होने की कगार पर थी। तीन महीने से लगातार गर्मी के आलम से जनता जूझ रही थी, अब इस पर पूरे तरीके से किसानों के चेहरे कहीं ना कहीं खिल उठेंगे और कहीं ना कहीं एक उम्मीद की किरण जगेगी कि अब फसल उनकी पूरे तरीके से सही तरीके से सही अन्न पैदा कर सकेगी।
आज की इस वीडियो में बस इतना ही। लगातार हम आपको D T न्यूज़ के हवाले से दिखाते रहेंगे, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ।